ओके, तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे, मैं भी एकदम अच्छा हूं। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज का quick chart revision. Quick chart revision का आज लेक्चर नंबर है 13, राइट। और एज पर the sequence, हम सीक्वेंस के अकॉर्डिंग चल रहे हैं। मैंने आपको सीक्वेंस पहले से ही शेयर कर दिया है। मेरे हर चार्ट रिवीजन के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सीक्वेंस मिल जाएगा। आज का क्या टॉपिक रहेगा as per the sequence? As per the sequence हम स्टार्ट करने वाले हैं बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन का पूरा group Ind AS. Why I am saying group Ind AS? क्योंकि business combination, consolidation, joint venture, associate, ये सब मिलाकर तकरीबन 3 से 4 इंड एएस बनते हैं। जैसे सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे इंड एएस 27, फिर इंड एएस 103, फिर इंड एएस 110, फिर इंड एएस 111 और फिर इंड एएस 28। मतलब कुल मिला के 5 इंड एएस के पूरे ग्रुप को जब हम कंप्लीट कर लेंगे तो हमारा कंप्लीट तौर पर business combination, consolidation, joint venture, associate का पोर्शन मिलके कंप्लीट हो जाएगा, राइट। तो ये QUICK_CHART_REVISION के सेशंस जो होंगे ये सिर्फ आज के सेशन में नहीं हो पाएगा। ऑब्वियसली हम जो सेशन लेते हैं वो 1.5 घंटे से 2 घंटे के बीच के लेते हैं, तो इसीलिए आने वाले लगभग 4 से 5 सेशंस इसी पे लगने वाले हैं हमारे इस पूरे टॉपिक्स पे। जो चार्ट बुक आपके पास है, अगर उस चार्ट बुक में आपको इंड एएस 27 नहीं दिख रहा है, अगर नहीं दिख रहा है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाके आप ये चार्ट ये डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल में मिलेगा, मैंने ग्रुप पे शेयर नहीं किया है, ठीक है ना। हालांकि मुझे पता है बच्चे ग्रुप पे भी शेयर कर लेंगे अपने हिसाब से। मैंने अब भी जस्ट टेलीग्राम अपने चैनल पे शेयर किया है, राइट। मेरे चैनल का नाम क्या है? मेरे चैनल का नाम है CA Jai Chawla, ठीक है। तो आप जाइए, आप उस चैनल में जाके ये इंड एएस 27 आप डाउनलोड करिए। ये इंड एएस 27 डाउनलोड करना बहुत जरूरी है। हम सबसे पहले शुरुआत ही यहां से करेंगे, ठीक है। अच्छा, अब मैं सबसे पहले ये देख लेता हूं, मैंने तो ये पूछा भी नहीं कि आपको मेरी आवाज आ रही कि नहीं, और आ रही है कि नहीं आ रही है। सर ने टेलीग्राम, ठीक है। मुझे ये सबसे पहले बताइए कि आपको आवाज आ रही है कि नहीं आ रही है। ऑब्वियसली अभी तक आवाज आ रही होगी क्योंकि 133 स्टूडेंट्स अभी मुझे लाइव दिख रहे हैं और उनमें से किसी ने भी ये नहीं बोला कि सर आवाज नहीं आ रही। तो I hope आपने अभी तक जितना मैंने बोला होगा वो आपने सुना होगा अच्छे से। अब हम सेशन स्टार्ट करेंगे, बट सेशन स्टार्ट करने से पहले मुझे सबसे पहले बताइए कि आपको आवाज क्लियरली आ रही कि नहीं। दूसरा, आपने ये चार्ट को डाउनलोड कर लिया कि नहीं? टेलीग्राम चैनल पे जाके आपने चार्ट को डाउनलोड किया कि नहीं किया?
Can you please take EPS this week? Ankit Jaiswal. Ankit बेटा, मैं सीक्वेंस पहले से ही डिसाइड कर चुका हूं बेटा, ठीक है ना। मैं सीक्वेंस के अकॉर्डिंग ही चलूंगा, सॉरी टू से, बट मैं अपना सीक्वेंस जो मैंने सोचा है मैं सीक्वेंस के अकॉर्डिंग ही चलूंगा। अब ईपीएस जिस सीक्वेंस के अकॉर्डिंग आएगा मैं तभी करवा पाऊंगा, सॉरी। ओके, now सभी बच्चे बता रहे हैं मुझे कि साउंड भी प्रॉपर है। Approx 145 students are with me right now. और प्लीज डाउनलोड कर लीजिए इस चार्ट को। ओके, प्लीज डाउनलोड कर लीजिए इस चार्ट को जल्दी से जल्दी, फिर मैं लाइव चैट को डिसेबल कर लूंगा। चलिए, ओके, मेरे हिसाब से सभी बच्चे डाउनलोड कर चुके हैं जिन जिन को रिक्वायरमेंट है, और हम अब लेक्चर को स्टार्ट कर रहे हैं। लेक्चर को स्टार्ट करने के लिए मैंने चैट को डिसेबल कर लिया है। चलिए, more than 150 students are with me. So guys, सबसे पहले बात को समझिएगा, हम जब बात करते हैं चार्ट रिवीजन के, सॉरी बिजनेस कॉम्बिनेशन की, हम जब बात करते हैं बिजनेस कॉम्बिनेशन की, तो ये बहुत जरूरी है समझना कि हमें सीक्वेंस क्या रखना चाहिए। पूरा टॉपिक पढ़ने के लिए हमें सीक्वेंस कौन सा रखना चाहिए। मैं आपको एक रिकमेंडेशन दूंगा, चाहे आपने मुझसे पढ़ा है चाहे नहीं पढ़ा है, चाहे आपने मेरे क्लासेस परचेज किए हैं कि नहीं किए हैं, मुझसे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं आपको एक चार्ट रिवीजन करवा रहा हूं, ये चार्ट रिवीजन सबके लिए है। तो मेरा एक ओपिनियन रहेगा, आप सबको एक रिकमेंडेशन रहेगा कि जब आप अपने एग्जाम में भी, एग्जाम से पहले जब आप रिवीजन करते हो पूरे कोर्स का, जब आप business combination, consolidation, joint venture, associate को जब आप उठाना शुरू करोगे तो इस सीक्वेंस में उठाना, ये इंड एएस वाइज उठाना, जिस इंड एएस वाइज मैं चार्ट रिवीजन करवा रहा हूं। हम सबसे पहले चार्ट रिवीजन करेंगे अभी इंड एएस 27 का, उसका नाम है सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। उसके बाद हम चलेंगे इंड एएस 103 का, जिसका नाम है बिजनेस कॉम्बिनेशन। मैं इंड एएस 27 से शुरुआत क्यों करवा रहा हूं आपको मालूम पड़ जाएगा। फिर इंड एएस 103, फिर उसके बाद इंड एएस 110 consolidation. अब कुछ बच्चे उलझते हैं, कुछ बच्चे ये सोचते हैं कि 110 अलग है, 103 अलग है। यस, अलग अलग है, वो तो नंबरिंग से मालूम पड़ रहा है, बट मैं ये गारंटी दे रहा हूं और मैं ये चैलेंज कर सकता हूं कि ये दोनों स्टैंडर्ड को अलग अलग पढ़ा ही नहीं जा सकता, ये दोनों कहीं ना कहीं एक ही साथ ही आते हैं। तो बेसिकली अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बोलूं तो जो ये इंड एएस 110 वाला स्टैंडर्ड है ये बेसिकली थ्योरेटिकल बेस्ड है, ये आपको पूरा प्रोसीजर समझाता है कि कंसोलिडेशन कैसे करना चाहिए। बट जो 103 है वो प्रैक्टिकल बेस्ड है, पूरा प्रैक्टिकल अप्रोच आपको 103 सिखाता है, रिकॉग्निशन कैसे करते हैं, मेजरमेंट कैसे करते हैं। जब मैं अपने क्लासेस में 103 करवाता हूं, फिर 110 करवाता हूं, तो कुछ बच्चे मुझे कॉल करके क्वेरी पूछते हैं कि सर आपने 110 तो करवाया ही नहीं, सिर्फ आपने एक ही क्लास में खत्म कर दिया 110, जबकि वो तो सर सबसे बड़ा स्टैंडर्ड है कंसोलिडेशन। तो मैं उनको समझाता हूं कि भाई ऐसा नहीं है, मैंने 110 एक ही क्लास में खत्म इसलिए किया क्योंकि उसमें सिर्फ प्रोसीजर पार्ट है, उसमें सिर्फ थियोरेटिकल पार्ट है, उसका जो भी प्रैक्टिकल अप्रोच है वो अपन 103 में कर चुके हैं। उसके जितने भी क्वेश्चंस प्रैक्टिकल कवर होने चाहिए वो 103 में होके अपन ने कवर अप कर लिए। तो बच्चों को समझ में आता है कि अच्छा हाँ 103 में तो हमने बहुत सारा कंसोलिडेशन किया था। फिर हमें करना चाहिए इंड एएस 111 जो कि है ज्वाइंट अरेंजमेंट्स, और फिर करना चाहिए इंड एएस 28 जो कि ज्वाइंट वेंचर एंड एसोसिएट। ठीक है, ये दो स्टैंडर्ड बाद के हैं, पहले हम शुरुआत करेंगे इन तीनों से। ऑब्वियसली आज की क्लास में इंड एएस 27 तो हो जाएगा और इंड एएस 103 हम स्टार्ट जरूर कर लेंगे। तो ये सीक्वेंस is most important. चलिए स्टार्ट करते हैं अब Ind AS 27। Yes, as far as lecture number 6 of business combination, basically I am talking about the revision lectures which I have taken live in my YouTube channel in English for business combination. Still there is lecture number 6 which is pending from my side. Even I have not yet recorded this lecture, but I am trying my level best. मैं जैसे ही इसको record कर लूंगा, as soon as I will record this session, I will definitely upload this. Don't worry at all. मैं definitely इसको upload कर लूंगा. Till the time you can continue with me for this chart revision for business combination, right? Okay, let's begin the session. Ind AS 21, separate financial statement. Separate financial statement.
Guys, separate financial statement क्या है, सामने देखिए जल्दी। Purpose of this standard, purpose of this standard apply to individual financial statement. मतलब जो ये सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट है Ind AS 27, ये Ind AS 27 किसके ऊपर लगता है? क्या ये कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर लगता है? नहीं, ये इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो हम बनाते हैं उसके ऊपर लगता है। तो क्या ये Ind AS 27 सभी लोग लगाएंगे? नहीं। आगे पढ़िए, applied to individual financial statements of parent company और investor company excluding investment entity, excluding investment entity. मतलब अगर कोई पेरेंट कंपनी है, अब आप बोलोगे सर पेरेंट कंपनी कौन? पेरेंट कंपनी मतलब जिसने अपनी सब्सिडरी कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, जिसके पास सब्सिडरी है, जिसके पास ज्वाइंट वेंचर है, एसोसिएट है, उसको हम बोलेंगे पेरेंट कंपनी। मैं वर्ड इन्वेस्टर क्यों यूज कर रहा हूं? हो सकता है मैं एक ऐसी कंपनी हूं जिसके पास सब्सिडरी कंपनी नहीं है, मैंने किसी सब्सिडरी में इन्वेस्टमेंट नहीं किया, पर मैंने ज्वाइंट वेंचर एसोसिएट में जरूर इन्वेस्टमेंट किया है, तो मैं बन जाऊंगा इन्वेस्टर। आई बात समझ में? मैं पेरेंट तब बनूंगा जब मेरे पास सब्सिडरी हो। तो बेसिकली या तो मैं पेरेंट कंपनी हूं, या तो मैं कोई इन्वेस्टर कंपनी हूं जिसने या तो सब्सिडरी या तो एसोसिएट या तो ज्वाइंट वेंचर कंपनी में इन्वेस्टमेंट करके रखा है, ठीक है ना, और मैं अपना इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बना रहा हूं, तो मुझे Ind AS 27 लगाना पड़ेगा to measure the investment in subsidiary और एसोसिएट और ज्वाइंट वेंचर। अब मैं ये 27 क्यों बना, मतलब ये 27 मैं क्यों लगा रहा हूं अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में? क्योंकि मैं पेरेंट कंपनी हूं तो मेरी बुक्स में दिख रहा होगा इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी, मेरी सेपरेट बुक्स में। क्योंकि मैं इन्वेस्टर हूं तो मेरी सेपरेट बुक्स में दिख रहा होगा investor investment in joint venture associate. तो वो जो इन्वेस्टमेंट दिख रहा है मेरे असेट साइड में, उस इन्वेस्टमेंट को मेजर कैसे किया जाएगा वो बताएगा मुझे Ind AS 27। अब आप बोलोगे सर वो जो इन्वेस्टमेंट हमने किया है वो तो सर एक तरीके से इन्वेस्टमेंट है, तो वो सर वो तो फाइनेंशियल असेट हो गया क्योंकि आपने उनके इक्विटी शेयर परचेज किए होंगे। मैंने बोला हाँ, और सर आपने तो हमें फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में यह पढ़ाया था कि अगर हम किसी भी कंपनी के इक्विटी इंस्ट्रूमेंट खरीद के रख लेते हैं तो वो हमारे लिए फाइनेंशियल असेट होती है। मैंने हाँ, तो सर ऐसे केस में तो Ind AS 109 लगना चाहिए। मैंने बोला भाई ऐसे केस में ये एक्सेप्शन है कि अगर मैंने किसी कंपनी के इक्विटी शेयर परचेज किए हैं और वो अगर मेरी कोई भी सब्सिडरी नहीं है, ज्वाइंट वेंचर नहीं है, एसोसिएट नहीं है, मैंने सिर्फ उसका इन्वेस्टर हूं पर वो मेरी कोई भी एसोसिएट ज्वाइंट वेंचर सब्सिडरी नहीं है, तो मैं Ind AS 109 लगाऊंगा, वो मेरे लिए फाइनेंशियल असेट है, equity instrument of another entity. But अगर मैंने किसी कंपनी के इक्विटी शेयर खरीदे हैं एंड because of this वो मेरी सब्सिडरी बन गई या एसोसिएट या ज्वाइंट वेंचर बन गई, तो ऐसे केस में Ind AS 109 नहीं लगाऊंगा, अब मैं लगाऊंगा Ind AS 27। मैं अपने इन्वेस्टमेंट को, भले वो मेरी फाइनेंशियल असेट है पर वो मेरी 109 में कवर नहीं होगी, वो Ind AS 27 में कवर होगी। मैं अपने फाइनेंशियल असेट को मतलब इन्वेस्टमेंट को मेजर करूंगा Ind AS 27 के अकॉर्डिंग। तो पर्पस ऑफ this standard सबसे इंपॉर्टेंट ये सबको समझना पड़ेगा कि Ind AS 27 कहता है कि कोई भी पेरेंट कंपनी या इन्वेस्टर कंपनी जिसने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है सब्सिडरी में, एसोसिएट में, ज्वाइंट वेंचर में, वो अपने इन्वेस्टमेंट्स को मेजर करेगी अपने सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, अपने इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, according to this Ind AS, that is Ind AS 27। ठीक है। अच्छा, now what is next? Next is how to measure investment in subsidiary, associate, joint venture and SFS। अब हमने पहला देखा कि वो इन्वेस्टमेंट को मेजर करेगी Ind AS 27 के अकॉर्डिंग। अब ये मेजरमेंट होगा कैसे, ये मेजरमेंट कैसे होगा? Ind AS 27 हमें दो ऑप्शन देता है, हमें मतलब पेरेंट कंपनी को, इन्वेस्टर कंपनी को। Ind AS 27 हमें दो ऑप्शन देता है। कौन से दो ऑप्शन देता है? पहला ऑप्शन वो अब दो ऑप्शन देता है, दो में से आप कोई भी चूज कर सकते हो। पहला ऑप्शन वो बोलता है कि एक काम करिए, आप अपने इन्वेस्टमेंट्स को ओरिजिनल कॉस्ट पे ही कैरी करते हुए चलो। सर मतलब आपने जितने में इन्वेस्टमेंट्स किए हुए थे वो हो गई आपकी ओरिजिनल कॉस्ट। मान लीजिए मैंने इन्वेस्टमेंट किए हुए थे 2 करोड़ रुपए में, 2 crore I have invested, तो investment account debit 2 crore to bank. Now 2 crore is the original cost. So basically my original cost of investment is 2 crore. Option number 1 कहता है कि अप्लाई कॉस्ट मॉडल। जैसे आपका Ind AS 16 में cost model, fair value model होता है, रिवैल्यूएशन मॉडल, वैसे यहां पर है कि अप्लाई कॉस्ट मॉडल, आप अपने इन्वेस्टमेंट को हमेशा कॉस्ट पे दिखाओ। अगर आप अपने इन्वेस्टमेंट को हमेशा कॉस्ट पे दिखाते हो तो such investments will be subject to impairment under Ind AS 36। और मैंने Ind AS 36 में भी पढ़ाया हुआ है, Ind AS 36 के QUIK_CHART_REVISION में भी बताया हुआ है कि investment in associate, joint venture, subsidiary का इंपेयरमेंट होता है। तो अगर आप ओरिजिनल कॉस्ट पे अपने इन्वेस्टमेंट्स को शो करते हो हिस्टोरिकल कॉस्ट पे, मतलब ये पहला ऑप्शन जो है वो हिस्टोरिकल कॉस्ट है, तो आपको वो इन्वेस्टमेंट्स इंपेयर करने पड़ सकते हैं अगर इंपेयरमेंट के इंडिकेशंस आपको Ind AS 36 के अकॉर्डिंग मिलते हैं तो। ऑप्शन नंबर 2, अब ये और में है, या तो वन ऑप्शन या तो सेकंड ऑप्शन। फर्स्ट ऑप्शन नहीं अप्लाई करना चाहते हो, आपको लगता है कि नहीं मैं अपने इन्वेस्टमेंट्स को ओरिजिनल कॉस्ट पे नहीं रखना चाहता, मैं अपने इन्वेस्टमेंट्स को फेयर वैल्यू करना चाहता हूं, तो लीजिए ऑप्शन नंबर 2। ऑप्शन नंबर 2 है at fair value as per Ind AS 109। Yes, as per Ind AS 109। मेरा पेन नहीं चल रहा है इसलिए मैं कुछ लिख नहीं पा रहा हूं, but try to understand the concept. So at fair value as per Ind AS 109 FVTPL और FVTOCI। अब मैं क्योंकि आपको फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट पढ़ा चुका हूं तो मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा कि ऑप्शन 2 कहता है कि चलो ठीक है, माना आपको हिस्टोरिकल कॉस्ट पे अप्लाई नहीं करना है तो ठीक है ऑप्शन नंबर 2 में चले जाओ। ऑप्शन नंबर 2 मतलब आप अपने investments in subsidiary, associate, joint venture को हर बैलेंस शीट डेट पर फेयर वैल्यू करते रहना। अब हम सब जानते हैं कि इन्वेस्टमेंट इन इक्विटी हमेशा डिफॉल्ट FVTPL category होता है, होता है कि नहीं? बट अगर वो not held for trading है तो आप चाहो तो बोला मैंने, मैंडेटरी नहीं है, चाहो तो उसको FVTOCI में डेजिग्नेट कर सकते हो। तो इसीलिए मैंने FVTPL और FVTOCI दोनों आपको लिख के बताया है कि आप अगर अपने investment in subsidiary, joint venture, associate जो कि इक्विटी शेयर के फॉर्म में रखें, उसको FVTPL या FVTOCI के हिसाब से फेयर वैल्यूएशन कर सकते हो। मतलब हर बैलेंस शीट पर भी इसका फेयर वैल्यूएशन होगा और जो भी फेयर वैल्यूएशन होगा उसके बाद इसका जो भी गेन और लॉस आएगा, अगर FVTPL है तो P&L में जाएगा या अगर FVTOCI है तो वो OCI में जाएगा।
ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब ऑप्शन 1 ले लो या ऑप्शन 2 ले लो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अच्छा, ये हो गया आपका how to measure the investment. अब आते हैं category wise measurement. Category wise measurement, sir ये क्या है कैटेगरी वाइज मैनेजमेंट? बेसिकली आप मुझे एक बात बताइए, अगर मैं आपको बोलूं कि मेरी तीन कैटेगरी हो सकती है, पहला इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी, दूसरा इन्वेस्टमेंट इन जॉइंट वेंचर, तीसरा इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट। तो ये तीन अलग अलग कैटेगरी है। हो सकता है मेरी सब्सिडरी कंपनीज दो हो, there are 2 subsidiary companies, there are 4 joint venture companies, there are 7 associate companies of mine. मतलब मैंने 7 डिफरेंट कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करके रखा है एज एन एसोसिएट, मतलब वो मेरी एसोसिएट कंपनी है। मैंने 4 ज्वाइंट वेंचर कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करके रखा है और मैंने 2 सब्सिडरी कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करके रखा है। इतनी सारी कंपनीज हैं, ठीक है ना। तो मैं क्या जो ये बोल रहा था ऑप्शन नंबर 1 ओरिजिनल कॉस्ट, अगर मान लो मैं ओरिजिनल कॉस्ट अप्लाई करना चाहता हूं तो मुझे क्या सारे सब्सिडरी, सारे एसोसिएट, सारे ज्वाइंट वेंचर सब में इकट्ठा एक ही ऑप्शन लगाना पड़ेगा? The answer is no. Ind AS कहता है कि तीन कैटेगरीज अलग अलग है, investment in subsidiary, investment in associate और investment in joint venture. Category wise आप मेजरमेंट ऑप्शन अप्लाई करोगे, मतलब अगर आप सब्सिडरी में ओरिजिनल कॉस्ट लगाना चाहते हो तो आपको सारे के सारे जितने भी सब्सिडरीज हैं सब में आपको ओरिजिनल कॉस्ट वाला ऑप्शन लगाना पड़ेगा। बट इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट में आप चाहो तो ओरिजिनल कॉस्ट ना लगा के आप इस सेकंड कैटेगरी में फेयर वैल्यू ऑप्शन अप्लाई कर सकते हो, पर यह फेयर वैल्यू ऑप्शन फिर आप सारे के सारे एसोसिएट में अप्लाई करोगे। फिर आप इन्वेस्टमेंट इन ज्वाइंट वेंचर में भी चाहो तो या तो सभी ज्वाइंट वेंचर में मिलके आप फेयर वैल्यू कर लो, या तो सभी ज्वाइंट वेंचर में मिलके आप ओरिजिनल कॉस्ट कर लो, ये आपके ऊपर है। इसका मतलब आप ऑप्शन नंबर 1, ऑप्शन नंबर 2 दोनों में से जब चूज करोगे तो वो कैटेगरी वाइज आप अप्लाई कर सकते हो। एक कैटेगरी में ओरिजिनल कॉस्ट हो सकता है, दूसरी कैटेगरी में फेयर वैल्यू हो सकता है, तीसरी कैटेगरी में ओरिजिनल कॉस्ट या फेयर वैल्यू हो सकता है, डिपेंड्स। बट एक ही कैटेगरी के अंदर अगर 4 सब्सिडरी कंपनीज हैं, 4 एसोसिएट हैं, 4 ज्वाइंट वेंचर हैं, तो चारों के ऊपर सेम ओरिजिनल कॉस्ट ही अप्लाई होगा या सेम फेयर वैल्यू ही अप्लाई होगा जो कि आपने अप्लाई किया होगा। Measurement of one category can be different from other category. Example, cost model for entire category of investment in subsidiary, fair value approach for whole category of investment in associate, ऐसा, ठीक है। लास्ट, इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट। अच्छा, अब हमने अभी तक क्या पढ़ा? अभी तक हमने पढ़ा कि what to do, how to measure with the investment in subsidiary, associate, joint venture in the books of पेरेंट कंपनी और इन्वेस्टर कंपनी इंडिविजुअल स्टेटमेंट्स। अब हम पढ़ रहे हैं कि इन्वेस्टमेंट के ऊपर जो आपको इनकम जनरेट होगी उसको आप अपने एसएफएस में कहां दिखाओगे। सिंपल सी बात है, अगर आपको कोई भी इनकम जनरेट हो रही है, जो कि इनकम डिविडेंड इनकम हो सकती है, इंटरेस्ट इनकम हो सकती है, अगर ऐसा कुछ है तो जो भी इनकम है, वेरिएबल है, फिक्स है, आपको जब भी इनकम रिकॉग्नाइज करना है वो आप रिकॉग्नाइज करोगे P&L में, राइट। आप इनकम कहां रिकॉग्नाइज करोगे? Statement of profit and loss में। इतनी बात समझ में आई कि नहीं? और ये रिकॉग्नाइज कब करोगे? When the right to receive such income is generated. जब आपका वो राइट जनरेट हो जाए तभी आप इनकम को बुक करोगे। चलिए, तो ये हो गया आपका Ind AS 27। Sir बस Ind AS 27 इतना ही है? यस, Ind AS 27 बहुत ही छोटा सा स्टैंडर्ड है, बट हमने ये क्यों पढ़ा? पहले कंसोलिडेशन समझने से पहले, बिजनेस कॉम्बिनेशन समझने से पहले ये तो समझ लें कि हम अपने इंडिविजुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में इस investment in subsidiary associate joint venture को कैसे दिखाते हैं, वो समझना जरूरी है, इसीलिए पढ़ा। ठीक है, तो this standard was like इतना ही है, छोटा सा स्टैंडर्ड है। I hope आपको ये स्टैंडर्ड अब समझ में आ गया होगा। मुझे अगर आपको मुझसे कोई डाउट पूछना है तो you can ask me doubt also. मैं लाइव चैट को इनेबल कर रहा हूं। हमने लगभग लगभग 11 मिनट में इस स्टैंडर्ड को लगभग लगभग फिनिश किया, क्योंकि इस स्टैंडर्ड में और कुछ है नहीं। If you want you can ask me doubt, मैंने लाइव चैट को इनेबल कर दिया है। Tell me guys, if you want to ask any doubt, you are free to ask. Saurabh Sese, Saurabh Sase, Saurabh, मुझे ऐसा लगता है कि आपने फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट नहीं पढ़ा। मैंने फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में भी बताया था कि एफपीटी ओसीआई कैटेगरी में भी जो आपको रेगुलर इनकम होती है वो भी हमेशा P&L में जाती है, राइट, वो भी P&L में जाती है। एफपीटी ओसीआई कैटेगरी का सिर्फ रीमेजरमेंट गेन और लॉस ओसीआई में जाता है।
इंपेयरमेंट में cost and net assets of subsidiary company compare करेंगे ना sir? Yes, straight from heart, आपका जो भी नाम है, यस वही कंपेयर करेंगे। सर प्लीज फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को एक बार सारे लेक्चर चार्ट रिवीजन पब्लिक कर दो। Sir can you please repeat the difference between investor company and investment and okay investing entity, investment entity. Yes, ये जो पोर्शन है investment entity, this Ind AS will not be applicable in the books of investment entity. Now what is this investment entity? मैं आपको इन्वेस्टमेंट एंटिटी की जो डेफिनेशन है वो कंसोलिडेशन Ind AS 110 में है, बट मैं अभी आपको ऐसे ही सिंपल लैंग्वेज में समझा देता हूं। इन्वेस्टमेंट एंटिटी मतलब एक ऐसी कंपनी जिसका काम ही है, जिसका बिजनेस ऑब्जेक्टिव ही है इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट सर्विसेज प्रोवाइड करना अपने क्लाइंट्स को। वो अपने क्लाइंट से पैसे लेती हैं और उनके बिहाफ पर पैसा इन्वेस्ट करती हैं अलग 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 डिफरेंट कंपनीज में, वहां से जो भी इनकम जनरेट होती है वो सामने वाले को दे देती है। You can say asset management companies और म्यूचुअल फंड कंपनीज टाइप से। अब कभी कभार ये होता है कि वो इन्वेस्टमेंट कंपनी जो है, इन्वेस्टमेंट एंटिटी जो है, उसने एक पर्टिकुलर कंपनी में इतना सारा पैसा लगा लिया कि वो सामने वाली कंपनी उसकी सब्सिडरी बन गई, पर वो subsidiary company for just for investment है, हम उसको परमानेंटली सब्सिडरी अपना नहीं बनाएंगे। तो ऐसे केस में वो जो मेरी सब्सिडरी कंपनी है, मैं एक इन्वेस्टमेंट एंटिटी हूं, वो मेरा टेम्पररी इन्वेस्टमेंट है, मैं तो उसको प्रॉफिट के लिए सब्सिडरी बना के बैठा हूं। जैसे ही मुझे दिखेगा मार्केट हायर तो मैं उसको बेच दूंगा ताकि मैं अपने क्लाइंट्स को प्रॉफिट दे पाऊं। तो वो मेरी सब्सिडरी को, मैं इस सब्सिडरी को मेजर करने के लिए ये Ind AS 27 apply नहीं करूंगा, मैं नॉर्मली Ind AS 109 apply करूंगा। ऑप्शन 2 में FVTOCI किया तो when investment disposal करेंगे तो रिक्लासिफिकेशन होता है from FVTOCI to FVT? No Ajay Joshi no. सारे के सारे रूल फिर FVTOCI के जो हमने पढ़े हैं वहां पे वो सारे के सारे रूल अप्लाई होंगे। मतलब अगर आपने उसको FVTOCI कर लिया क्योंकि वो इक्विटी है, not held for trading है, तो वही आपने जो मैंने आपको वहां बताया है कि भाई आप फिर रिक्लासीफाई नहीं कर पाओगे, वो सब लगेगा। Any gain whether when measured in OCI is not transfer to P&L, right? Yes. Sir financial instrument का एक डाउट है, if bank loan, मैं फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का डाउट अभी नहीं लूंगा। सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट किस किस को बनाना पड़ता है? ऑब्वियसली सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट सबको बनाना पड़ता है। सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट सारे कंपनीज बनाते हैं। आप उल्टा पूछ रहे हो, बल्कि कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसको बनाना पड़ता है? सिर्फ पेरेंट कंपनीज को और इन्वेस्टर कंपनीज को।
सर अक्वायरी की बैलेंस शीट में डीटीए डीटीएल आ रहा है तो वो आइडेंटिफाइबल नेट असेट्स में आएगा या क्या लॉजिक है उसका? शिवम अरोरा, आपने मुझसे वो डाउट पूछा जो अभी तक मैंने स्टार्ट ही नहीं किया, मैंने बिजनेस कॉम्बिनेशन अभी स्टार्ट ही नहीं किया। कौन होता है एक्वायरर, कौन होता है एक्वायरी, ये सब क्या होता है, कैसे आएगा, क्यों आएगा, ये तो मैंने अभी तक बताना शुरू ही नहीं किया। तो अभी आपका डाउट बहुत आगे का है, मैं बाद में बात करूंगा। सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट किस किस को बनाना पड़ता है मैंने बता दिया। Sir can you please the difference between stand alone and separate financial statement? Basically we can use these two words interchangeably, but the actual difference between standalone and separate financial statement means, अगर मेरी कोई सब्सिडरी कंपनी है, मेरी कोई ज्वाइंट वेंचर एसोसिएट है, तो मैं दो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाऊंगा, एक कंसोलिडेटेड और दूसरा एक सेपरेट, सेपरेट फ्रॉम कंसोलिडेशन, तो सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट। बट मेरी कोई सब्सिडरी है ही नहीं, मेरी कोई एसोसिएट है ही नहीं, मेरी कोई ज्वाइंट वेंचर है ही नहीं, तो मैं तो एक सिंगल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाऊंगा। तो उस सिंगल फाइनेंशियल स्टेटमेंट को मैं बोलता हूं स्टैंड अलोन। बेसिकली ऐसा होता है। सर अगर हम इन्वेस्टमेंट सेल कर देंगे तो एक्चुअल गेन या लॉस होता है, तो फिर रिक्लासीफाई नहीं करने पे पी के पीछे क्या लॉजिक है सर? अगर आप, पहली बात तो ये पॉइंट जो आपने पूछा ये एफईटी ओसीआई के लिए है, मैं मान के चल रहा हूं, क्योंकि ये एफईटी ओसीआई में रिक्लासिफिकेशन नहीं करते। बेसिकली लॉजिक कुछ नहीं है, इंड एएस का इंटेंशन क्लियर है, investment in equity instrument. Ind AS नहीं चाहता, हम नहीं चाहते कि आप उसको ओसीआई कैटेगरी में ले जाओ, हम चाहते हैं कि हमेशा आप उसको एफवीटीपीएल कैटेगरी में ले जाओ। अब अगर आप जिद कर रहे हो कि नहीं मुझे उसको ओसीआई कैटेगरी में ले जाना है तो ले जाओ, बट हमारी शर्त माननी पड़ेगी कि आप उसका रीमेजरमेंट गेन लॉस या फिर सेल करने पर गेन लॉस कभी भी रिक्लासीफाई नहीं करोगे पीएनएल में। अब ये रेस्ट्रिक्शन देने से क्या हो जाएगा कि आप चार बार सोचोगे कि यार मैं एफवीटी ओसीआई में ले जाऊं कि नहीं ले जाऊं, क्योंकि आगे चल के तो मुझे उसको बेचना है ही सही, भले अभी नहीं बेचना पर आगे चल के तो बेचना ही है। जब बेचना ही है तो मुझे तो उसको प्रॉफिट लॉस अपने पीएनएल में तो दिखाना है बॉस, मैं तो चाहता हूं कि मैं दिखाऊं, उससे एक अलग ही इंप्रेशन पड़ेगा, तो आप उसको ओसीआई में नहीं ले जाओगे। तो बेसिकली मैं आपको रेस्ट्रिक्ट कर रहा हूं और कुछ नहीं है। That's it. I hope आपको ये चीजें क्लियर होंगी। हमने 18 मिनट विथ डाउट्स लगाए इंड एएस 27 के ऊपर। अब बिजनेस कॉम्बिनेशन पे चलते हैं, क्योंकि बिजनेस कॉम्बिनेशन बहुत ही बड़ा स्टैंडर्ड है और वो आज के सेशन में नहीं हो पाएगा, वो आज के सेशन में नहीं हो पाएगा, पूरा पूरा नहीं हो पाएगा, मतलब कंप्लीट नहीं हो पाएगा। बिजनेस कॉम्बिनेशन को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो बिजनेस कॉम्बिनेशन को कवर करने के लिए page number 1, page number 2, I hope आपके ये इसके चार्ट होगा आपको, page number 3, page number 4, 4 pages में बिजनेस कॉम्बिनेशन कवर हो रहा है, ठीक है ना। 4 पेजेस में बिजनेस कॉम्बिनेशन कवर हो रहा है और इसमें जो बिजनेस कॉम्बिनेशन है क्या लिखा है, बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन। मतलब इस स्टैंडर्ड में यहां पर हम Ind AS 103 and Ind AS 110 हम ये दोनों इकट्ठा कवर कर रहे हैं। तो आप मुझसे ये मत पूछना कि सर 110 कब करवाओगे, सर 103 कब करवाओगे, सर ये कितनी देर तक चलेगा, ये फालतू के क्वेश्चन मत पूछना। सर कौन सा पोर्शन 103 का है, कौन सा 110 का है, जहां मुझे लगेगा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अच्छा, now we are going to start Ind AS 110 and 103 combine, ठीक है। चलिए जितना हो सके, क्योंकि मेरा यहां पर पॉइंट ये नहीं है कि मुझे जल्दी से जल्दी कवर करवाना है, है ये QUIK_CHART_REVISION, पर मेरा पॉइंट ये है कि आपको समझ में आना चाहिए, ये सबसे पहली प्रायोरिटी है। तो मैं इसलिए थोड़ा सा स्लो रहूंगा, जैसे मैंने फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को स्लो किया था। आइए बच्चों बेसिक से शुरू करते हैं। मैं फिर से बोल दूं, ये मत पूछना कि 110 में क्या है, 103 हम कौन सा पढ़ रहे हैं, 110 की कौन सी बात है और 103 की कौन सी बात है, ये आपको मतलब अभी नहीं होना चाहिए। बेसिक्स बच्चों, सबसे पहले यहां हम बात कर रहे हैं कि जब एक कंपनी दूसरी कंपनी को टेक ओवर कर रही है, सिंपल भाषा में, या एक कंपनी किसी बिजनेस को टेक ओवर कर रही है, किसी बिजनेस को अक्वायर कर रही है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं यहां पर दो पार्टीज होती हैं, पहला अक्वायरर, दूसरा अक्वायरी। अक्वायरर और अक्वायरी। अक्वायरर मतलब जो बिजनेस टेक ओवर कर रहा है, जो कंपनी बिजनेस टेक ओवर कर रही है। इसको और अगर अच्छे से डिस्क्राइब करें तो अक्वायरर मतलब the one who got the control, who got the control over the business of acquiree company. Acquiree company मतलब जिसका बिजनेस टेक ओवर किया जा रहा है, जिसके बिजनेस के ऊपर कंट्रोल लिया जा रहा है। तो यहां पर क्या है देखिए, control acquired by acquirer, if yes acquirer shall prepare CFS. The most important thing, if acquirer by any transaction takes over the control over the business of acquiree, then only you have to prepare consolidated financial statement.
अगर मैं कोई ट्रांजैक्शन कर रहा हूं जिस ट्रांजैक्शन के अकॉर्डिंग मैं असेट्स कुछ मैंने सामने वाली कंपनी के कुछ असेट्स खरीद लिए, पर उन असेट्स खरीदने से मैंने ऐसा नहीं कर लिया कि मैंने उस कंपनी के पूरे मैनेजमेंट को खरीद लिया, पूरी डिसीजन मेकिंग आगे चल के मेरी होगी, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। इसका मतलब मेरे पास कंट्रोल नहीं है, मैं कोई सीएफएस नहीं बनाऊंगा। It is just a transaction of acquiring some assets. अभी रिसेंटली एक अमेंडमेंट आया है, बिल्कुल बिल्कुल नया नया ताजा ताजा एक अमेंडमेंट आया है by MCA in the last month, I think July month में ही अमेंडमेंट आया है if I am not wrong. MCA ने निकाला है और अभी कुछ अमेंडमेंट सुनने में आया है कि अभी और आएंगे छोटे मोटे अमेंडमेंट्स। हालांकि उस अमेंडमेंट का मैं अभी बता रहा हूं अमेंडमेंट क्या है, अमेंडमेंट का रेलेवेंस आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चन से नहीं है, बट थियोरेटिकली उसका रेलेवेंस ये है कि बेसिकली उन्होंने बिजनेस कॉम्बिनेशन में बिजनेस की डेफिनेशन में थोड़े चेंजेस किए हैं, उन्होंने और वाइडर कर दी बिजनेस की डेफिनेशन को, जिससे आसानी होगी ये समझने में कि बिजनेस कॉम्बिनेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, मतलब कंट्रोल टेक ओवर किया जा भी रहा है कि नहीं किया जा रहा है। इंपॉर्टेंट ये समझना है, क्योंकि कभी कभार ये दिक्कत होती है समझने में कि यार हमने बिजनेस को टेक ओवर किया है कि हमने सिर्फ कुछ नेट असेट्स को टेक ओवर किया है। अगर सिर्फ कुछ नेट असेट्स को टेक ओवर किया है तो शायद कंसोलिडेशन नहीं होगा, और हमने पूरे बिजनेस को टेक ओवर किया है, कंट्रोल लिया है, तो कंसोलिडेशन होगा। तो उसमें आया है ये एक उसमें डेफिनेशन में आया है, ठीक है ना। अच्छा, तो कंट्रोल अक्वायर्ड बाय अक्वायरर, यहां तो हम सिंपली सी बात कर रहे हैं, यहां हमारा चार्ट रिवीजन है। चार्ट रिवीजन आप समझते हो कि बिल्कुल एंड में हमें रिवीजन करना पड़ता है, ये डिटेल्ड में हम नहीं पढ़ रहे हैं, हम चार्ट रिवीजन कर रहे हैं। तो control acquired by acquirer, yes definitely consolidation बनेगा। किस मेथड से कंसोलिडेशन बनेगा, क्या मेथड है कंसोलिडेशन बनाने का? Any method? Yes, the method is known as acquisition method. The method is known as acquisition method. आपको याद होगा आईपीसीसी में इंटरमीडिएट में दो मेथड हुआ करते थे अमेलगमेशन में, एक होता था परचेज मेथड, एक होता था merger pooling of interest method. यहां पर एक ही मेथड है acquisition method, which is as good as purchase method. Acquisition method में चार स्टेप्स है। स्टेप नंबर 1, आइडेंटिफाई अक्वायरर, मतलब who is acquirer, basically किसको कंट्रोल मिला है, किस कंपनी को कंट्रोल अचीव हुआ है, वो कंपनी कौन है, यहां पर अक्वायरर कौन है, ये पता करिए। आप बोलोगे सर ये तो आसान है पता करना, जिस कंपनी ने बिजनेस लिया, जिस कंपनी ने कंसिडरेशन दिया, सर वो अक्वायरर है।
Generally yes, but exceptionally कभी कभार रिवर्स एक्विजिशन के केसेस होते हैं जहां पर जो कंपनी कंसिडरेशन दे रही है वो अक्वायरर नहीं होगी, बल्कि उल्टा वो अक्वायरी बन सकती है रिवर्स एक्विजिशन के केस में। तो acquirer is the one who got the control. Simply you have to identify कि अक्वायरर कौन है। Acquirer is the one who got the control. आप यहां चाहो तो नीचे लिख देना कि acquirer is the one who got control. ठीक है, तो आपको सबसे पहली स्टेप यह है कि identify acquirer. Second number step, determine the date of acquisition of control. This is most important step. आपको यह देखना है कि किस दिन कंट्रोल हमने एक्वायर किया, क्योंकि उसी दिन के अकॉर्डिंग हमें सारे के सारे मेजरमेंट्स और अकाउंटिंग शुरू करनी है बिजनेस कॉम्बिनेशन की। तो आपको डेट ऑफ एक्विजिशन पता करना है कि कंट्रोल हमें किस दिन मिला, डेट ऑफ एक्विजिशन। क्यों सर? क्योंकि इसी डेट ऑफ एक्विजिशन पर आपको नेट असेट्स निकालने हैं, आपको नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट निकालना है, आपको गुडविल और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज जिसको कैपिटल रिजर्व में ले जाते हैं अपन, वो निकालना है, और इसी डेट पर आपको कंसीडरेशन निकालना है। बेसिकली ये डेट इतने इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस डेट पर आपकी कैलकुलेशंस होना शुरू हो जाएंगी, डेट ऑफ एक्विजिशन। तीसरी step, recognise and measure identifiable assets, liabilities assumed and NCI। क्या बोल रहा है? स्टेप नंबर 1 क्या थी? Identify the acquirer. Step 2, determine the date of acquisition. Third, जो भी डेट ऑफ एक्विजिशन पर आपने असेट्स खरीदे हैं, लायबिलिटीज को अज्यूम किया है, अज्यूम किया है मतलब लायबिलिटी कभी खरीदते नहीं है, लायबिलिटी अज्यूम करते हैं कि तेरे पास जो लायबिलिटी है अब मैं मान के चल रहा हूं कि वो मेरी लायबिलिटी है क्योंकि मेरा कंट्रोल आ गया अब, तो तेरे सारे असेट मेरे, तेरे सारे लायबिलिटी मेरे। तो उस दिन डेट ऑफ एक्विजिशन पर जो भी आपने असेट्स पे टेक ओवर किया है, एक सेकंड मेरा सिस्टम चार्ज, हाँ चार्ज है, आपने उस जो भी आपने असेट्स खरीदे हैं, लायबिलिटीज अज्यूम किए, और अगर कोई एनसीआई है, अगर कोई एनसीआई है, अगर एनसीआई तभी होगा जब आपने इन्वेस्टमेंट 100% नहीं किया होगा, तो उस डेट पर आप रिकॉर्ड करो और इन तीनों को मेजर करो, इन तीनों को रिकॉर्ड करो, इन तीनों को मेजर करो। ये आपकी थर्ड स्टेप है। और फोर्थ स्टेप है कि चलो आपने इन तीनों को रिकॉर्ड तो कर लिया, मेजर कर लिया, मेजर करोगे तभी रिकॉर्ड करोगे। अब चौथी चीज को भी रिकॉर्ड और मेजर कर लो, which is called goodwill और gain from bargain purchase. So recognise and measure goodwill और gain from bargain purchase. So guys ये चार स्टेप्स बहुत जरूरी है। चाहिए आइए चलिए मेरे साथ चार स्टेप बोलना शुरू करिए। सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, हम एक्वायरर की बुक्स में कंसोलिडेशन करने के लिए एक्विजिशन मेथड लगा रहे हैं। एक्विजिशन मेथड में चार चीजें होती है। पहला, आइडेंटिफाई अक्वायरर, वही तो एक्विजिशन मेथड लगाएगा। दूसरा डिटरमाइन डेट ऑफ एक्विजिशन। तीसरा नेट असेट्स मतलब असेट्स आइडेंटिफाइबल, लायबिलिटीज जो आपने टेक ओवर की है और एनसीआई, इन तीनों को रिकॉर्ड करो, मेजर करो। और चौथा गुडविल और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज, इनको भी मेजर करो और रिकॉर्ड करो। ये चार स्टेप्स होती हैं आपके बिजनेस कॉम्बिनेशन में एक्विजिशन मेथड की। ठीक है, चलिए हम ये क्या पढ़ रहे हैं, हम सबसे पहले ऊपर देखिए हम क्या पढ़ रहे हैं, हम सबसे पहले बेसिक्स पढ़ रहे हैं। अभी हम बेसिक्स पर हैं, मैं अल्फाबेटिकली अरेंज करते जाऊंगा, ठीक है ना। सबसे पहले हम ए बेसिक्स पढ़ रहे हैं। What is the first step to solve the question? Simply question solve करने के लिए आपको पहले माइंड में क्या आना चाहिए? आपके माइंड में आना चाहिए कि भाई on date of acquisition we need 4 elements. आपकी सबसे पहले माइंड में आना चाहिए कि यार डेट ऑफ एक्विजिशन पर हमें चार चीजों की जरूरत पड़ेगी। पहला purchase consideration which is discharge by parent company. Purchase consideration, basically purchase consideration क्या है? मतलब वो बिजनेस का कंट्रोल प्राप्त करने के लिए, वो बिजनेस का कंट्रोल प्राप्त करने के लिए उस कंट्रोल की कितनी वैल्यू है, उस कंट्रोल की कितना कंसिडरेशन रखता है, वो आपको पता करना पड़ेगा। That purchase consideration will always be calculated at fair value. Definitely वो फेयर वैल्यू होगा। सेकंड कौन सी चीज आपको चाहिए? Second element, we need 4 elements on date of acquisition to solve the question. First element is purchase consideration. You need purchase consideration. Purchase consideration question में होगा तो अच्छी बात है, नहीं होगा तो अपन निकालेंगे। कैसे निकालेंगे वो अपन सीखेंगे। Second, net assets of acquiree, acquiree company के नेट असेट्स, क्योंकि हमारा कंट्रोल है उस कंपनी में, तो कंट्रोल को आप किस सेंस में लोगे? नेट असेट्स को टेक ओवर कर रहे हैं अपन, हमें उस कंपनी का नेट असेट्स चाहिए। दूसरा एलिमेंट फेयर वैल्यू पर। तीसरा element NCI, non controlling interest. Now what is this NCI? हो सकता है कि हमने किसी कंपनी में 90% इन्वेस्टमेंट किया हो। कितना इन्वेस्टमेंट? 90%। इवन दो हमने 90% इन्वेस्टमेंट किया है, बट हमें जो कंट्रोल मिला होगा वो कंट्रोल हमेशा कितना मिला होगा? 100%। भले मैंने 90 ना करके 70% इन्वेस्टमेंट किया है तो भी कंट्रोल मुझे कितना मिला होगा? 100%। बच्चों कंट्रोल या तो होता है या तो नहीं होता है। ऐसा नहीं होता कि मैंने 90% का इन्वेस्टमेंट किया तो मेरे पास 90% कंट्रोल है। कंट्रोल मेरे पास पूरा है क्योंकि मैंने इन्वेस्टमेंट 50% से ज्यादा किया है। मतलब एक बार मेरे पास कंट्रोल आ गया तो वो कंट्रोल हमेशा 100% ही रहेगा। पता नहीं मेरी पेन को क्या हो रहा है बीच बीच में।
Please bear this thing. Control मेरे पास हमेशा 100% ही होगा अगर मेरे पास, मैंने अगर कंट्रोल अक्वायर किया है तो। बट अब जैसे मैंने आपको बोला कि मेरे 90% का इन्वेस्टमेंट किया है, कंट्रोल तो मेरे पास 100% है, पर इन्वेस्टमेंट कितना है 90%। मतलब मेरा जो उस सामने वाली कंपनी है, एक्वायरी है, उस कंपनी के नेट असेट्स में मेरा 90% शेयरिंग है। वो प्रॉफिट अर्न करेगी तो 90% मुझे मिलेगा, लॉस होगा तो 90% मैं बियर करूंगा। 10% कौन बियर करेगा? वो लोग जिनके पास कंट्रोल कुछ नहीं है, that means non controlling interest. वो लोग जिनके पास कंट्रोल तो नहीं है पर 10% का शेयर है। तो एनसीआई तब होता है जब हमने 100% इन्वेस्टमेंट नहीं किया होता है, ठीक है, पर कंट्रोल तो हमारे पास 100% ही होता है। तो एनसीआई, अच्छा एनसीआई निकालने के दो तरीके होते हैं। पहला या तो फेयर वैल्यू पे या तो proportion of net asset method. दो तरीके होते हैं, वो मैं आपको आगे चल के बताऊंगा कि proportion of net asset method क्या होता है। और चौथा एलिमेंट क्या है, ये गुडविल। मेरा पेन नहीं चल रहा है, अगेन बोल रहा हूं, प्लीज बियर this. Goodwill और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज। तो फोर्थ एलिमेंट is goodwill और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज। चार चीजें हमें चाहिए होती हैं डेट ऑफ एक्विजिशन पे। ये हमारी फर्स्ट स्टेप है टू सॉल्व the question. हमारे माइंड में चार चीजें होनी चाहिए। पहला परचेज कंसिडरेशन, दूसरा net assets at fair value, तीसरा NCI either at fair value और प्रपोर्शन ऑफ नेट असेट्स। मैं आपको दोनों मेथड बताऊंगा क्या होते हैं। और चौथा गुडविल और gain from bargain purchase. Sir ये गुडविल और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज कैसे निकलेगा, आइए देखें। गुडविल और gain from bargain purchase is nothing. आप यूं समझो, मैंने कितना दिया मतलब परचेज कंसिडरेशन, और मुझे कितना मिला मतलब नेट असेट्स। मैंने कितना दिया that will be compare with the net assets, मुझे कितना मिला। सो बेसिकली गुडविल और कैपिटल, गुडविल और gain from bargain purchase is calculated by comparing basically two things. क्या? What I have paid and what I have got. So what I have paid, I have paid purchase consideration, and what I have got, I have got net assets. So technically it is a difference between purchase consideration and net assets. Goodwill capital reserve निकलता है। सर अगर ऐसा ही है तो फिर आपने यहां पर एनसीआई क्यों लिखा है? टेक्निकली बेटा what I have paid is called purchase consideration and what I have got is net asset. तो नेट असेट मुझे कितना मिला? अगर मैं कंट्रोल पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो मुझे 100% कंट्रोल नेट असेट में है, पर अगर मैं शेयरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो मेरा नेट असेट में सिर्फ 90% शेयर है। तो I should compare purchase consideration with the proportionate 90% net assets, then I will get the goodwill or gain from bargain purchase. Alternatively, if I am comparing purchase consideration with 100% net assets, then the 10% will be definitely of NCI. तो इसलिए मैं NCI लिख रहा हूं क्योंकि मैं यहां पर नेट असेट्स 100% लिख रहा हूं। आप अगर NCI यहां पर नहीं लिखोगे तो, और नेट असेट्स अगर आप 100% की जगह प्रोपोर्शन लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, पर ऐसा करना नहीं है, हमेशा हमें NCI को दिखाना है।
So basically goodwill gain from purchase इन तीनों चीजों को कंपेयर करके आता है, इन तीनों मतलब इन चारों चीजों को कंपेयर करके आता है, ठीक है। सो ये हमारा था बेसिक्स। बेसिक्स मतलब हमने अभी तक बेसिकली हमें ये समझना जरूरी है बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन के लिए हमें कौन कौन सी चीजें चाहिए होती है, ठीक है। अच्छा जी, चलो great. If you have any doubt please ask me. Sir, could you explain what identifiable asset means? Identifiable assets means acquiring company के बुक्स में कौन कौन सी असेट्स है जिनको तुम आइडेंटिफाई कर पा रहे हो। बिल्डिंग, यस मैंने लिया बिल्डिंग, मैंने पेटेंट लिया, अच्छा पेटेंट जो कि इंटेंजिबल है उसको भी तुम आइडेंटिफाई कर रहे हो। बेसिकली किन किन असेट्स को तुम एक्चुअली इंपॉर्टेंस देके तुम बोल रहे हो कि यस ये मेरा, ये मेरा, वो तुम्हारी आइडेंटिफाइबल असेट है। How to identify date of acquisition? Basically date of acquisition मतलब the date when control is acquired, जिस दिन तुम्हें कंट्रोल मिला, मतलब जिस दिन तुम्हारे पास डिसीजन मेकिंग पावर आया, वो डेट ऑफ एक्विजिशन होगी। Sir fair value of previous investment क्यों ऐड कर रहे हैं, आगे का कॉन्सेप्ट है, इस वाले को मैं पेंडिंग कर रहा हूं अभी, ये मल्टीपल एक्विजिशन वाला पॉइंट है, उसको मैं आगे बात करूंगा। ओके, प्रीवियस इंटरेस्ट की डेट ऑफ एक्विजिशन में फेयर वैल्यू निकालेंगे तो उसमें जो गेन होगा उससे भी अकाउंट फॉर करेंगे। Now everybody is trying to be a hero, like मतलब यार प्लीज आप अपने डाउट्स को थोड़ा सा होल्ड क्यों नहीं रखते हो? मतलब जो चीजों पर अभी मैं आया ही नहीं हूं, मैं वो चीजें अभी नहीं समझाऊंगा, आप अपने डाउट्स को थोड़ा सा पेंडिंग करो।
So this is the basic, right? Sir, if fair value is not given then can we recognize? अगर फेयर वैल्यू नहीं दिया होगा तो बाय डिफॉल्ट क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको जो बुक वैल्यू होगी, कैरिंग वैल्यू होगी अक्वायरी की बुक्स में, आप वही ले लोगे। Sir, X Limited is a subsidiary of Y Limited. Y Limited purchased shares of Z Limited, but shares are registered in the name of X Limited. Then who is acquirer? X Limited is a subsidiary of Y Limited. ठीक है, X Y. Y Limited purchased the shares of Z Limited. Subsidiary holding. Purchase shares of Z Limited. Purchase. But shares are registered in the name of X Limited. Who is acquirer? Y is acquirer. Y is acquirer. ठीक है, चलो बोलो, और कोई डाउट? नो। कोई डाउट? नो। चलो अब आते हैं अपन, अरे यार, अब अपन आते हैं बी पोर्शन। इसको आप बी कर दीजिए, 4 elements as on date of acquisition. तो point is B number point. अपन ने ए नंबर पॉइंट दिया था बेसिक को। ए नंबर पॉइंट में हमने पढ़ा था what is the first step to solve the question, जिसमें हमने पढ़ा था 4 एलिमेंट्स होते हैं। अब हम पढ़ रहे हैं उन 4 एलिमेंट्स को डिटेल में, उन 4 एलिमेंट्स को अपन डिटेल में पढ़ रहे हैं, उन 4 एलिमेंट्स को अपन डिटेल में पढ़ रहे हैं, ठीक है। Now we are learning these 4 elements. पहले हम देख लेते हैं इन 4 एलिमेंट्स में क्या क्या पढ़ने वाले हैं। एक तो हम परचेज कंसिडरेशन के बारे में पढ़ने वाले हैं, एक हम नेट असेट्स के बारे में पढ़ने वाले हैं, फिर चार्ट अगले पेज पर आएगा तो उसमें हम नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट के बारे में पढ़ेंगे, और उसके बाद हम गुडविल और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज के बारे में पढ़ेंगे। आज के सेशन में इतना ही हो जाए बहुत है, I don't know इतना भी हो पाएगा कि नहीं, बट इतना भी अगर हो जाए तो बहुत है। चलिए, परचेज कंसिडरेशन, परचेज कंसिडरेशन, कोई डाउट छूट तो नहीं गया? चलो, परचेज कंसिडरेशन। परचेज कंसिडरेशन में क्या क्या इंक्लूड होता है? The first is cash, whatever cash you are paying that is a part of purchase consideration. Present value of deferred cash, हो सकता है आपने बोला हो कि मैं एक साल बाद आपको बाकी के 10 करोड़ रुपए दूंगा, अभी मैं आपको 15 करोड़ रुपए दे रहा हूं, मैं आपको 10 करोड़ रुपए बाद में दूंगा एक साल बाद, तो उसकी present value deferred cash. Fair value of contingent consideration. Contingent consideration मतलब जो कंसिडरेशन फिक्स नहीं है, पता नहीं मैं आपको दूं भी कि नहीं दूं, फ्यूचर में दूंगा अगर कुछ कंडीशन फुलफिल हो जाएंगी तो। अगर जिस कंपनी को मैं टेक ओवर कर रहा हूं, अगर उस कंपनी ने मुझे एक साल में मिनिमम 10% का आरओआई दे दिया तो मैं आपको एक्स्ट्रा 5 करोड़ रुपए दूंगा, कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन। तो उस कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन को पे करने के कितने चांसेस हैं, कितना वैल्यू होगा, उसको मेजर करना है मुझे। ये भी अपन प्रेजेंट वैल्यू करेंगे, अगर उसके देने के चांसेस ज्यादा हैं तो वो भी कंसीडर होगा। सर आगे चल के वो कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन बदल जाए तो, अगर वो आगे चल के कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन चेंज हो गया, ऊपर नीचे हो गया, तो जो भी डिफरेंस आएगा वो P&L में जाएगा। चौथा, fair value of shares issued, assets given. हो सकता है आप कैश के अलावा आप हो सकता है सामने वाली कंपनी को अपने शेयर दे रहे हो, हो सकता है किसी दूसरी कंपनी के शेयर दे रहे हो, हो सकता है आप कुछ असेट्स दे रहे हो, आपने जो भी काइंड में दिया उसका फेयर वैल्यू। और अगर आपने उस कंपनी के कोई लायबिलिटी को पे ऑफ किया तो वो भी आपका परचेज कंसिडरेशन का पार्ट है। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपके बिजनेस को टेक ओवर कर रहा हूं और आपको मैंने 25 करोड़ रुपए दिए, पर इसके अलावा आपने बोला कि सर आपने मुझे बोला कि 2 करोड़ रुपए मुझे किसी और को पे करने हैं क्योंकि वो आपकी पर्सनल लायबिलिटी, मतलब आपका कोई एक लायबिलिटी है जो कि आपके बुक्स में भी नहीं दिख रही, मान लो कोई टैक्सेशन लायबिलिटी है व्हाटएवर, तो 2 करोड़ मैंने आपके बिहाफ पर पे किए, तो वो भी मैं क्या मानूंगा कि कहीं ना कहीं मैंने 2 करोड़ रुपए आपको दिए, तो basically that will be also a part of purchase consideration, fair value of liability assumed. तो परचेज कंसिडरेशन में ये सारी चीजें आती हैं, कैश, डेफर कैश तो प्रेजेंट वैल्यू, कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन तो उसका fair value, value of shares issued अगर मैंने आपको शेयर इशू किए हैं या फिर आपको मैंने किसी दूसरी कंपनी के शेयर दिए हैं, एसेट दिया तो उसका फेयर वैल्यू, लायबिलिटी अज्यूम की तो वो सब आएगा।
Exclude. Purchase consideration में क्या क्या नहीं आएगा? स्टैम्प ड्यूटी पेमेंट, अब क्योंकि मैं खरीद रहा हूं आपके बिजनेस को तो हमने कोई एग्रीमेंट वगैरह साइन किया होगा, उस एग्रीमेंट का हमने जो भी रजिस्टर्ड एग्रीमेंट हमने करवाया तो उसका जो भी स्टैम्प ड्यूटी हमने पे किया है, लीगल चार्जेस जो पे किया है, legal charges basically stamp duty या फिर लीगल चार्जेस, वो legal charges will not be a part of PC. क्यों? क्योंकि वो मैं कंपनी को नहीं दे रहा हूं, वो मैं किसी आउटसाइड पार्टी को दे रहा हूं। Fees paid to the regulator. What is this regulator? For example मैंने किसी टेलीकॉम कंपनी को परचेस किया, अब जैसे मान लीजिए आइडिया वोडाफोन की हालत खराब चल रही है, ठीक है ना, सपोज रिलायंस जियो ने आइडिया वोडाफोन को टेक ओवर कर लिया, पूरा नेटवर्क वगैरह उसका जो भी बिल्ड था वो सब खरीद लिया, हालांकि ऐसा होना मुश्किल है। तो आइडिया वोडाफोन को किसने खरीद लिया? रिलायंस ने। अब आइडिया वोडाफोन हो चाहे रिलायंस जियो हो, ये इन सब के ऊपर ट्राई जो है वो रेगुलेटिंग अथॉरिटी है, उससे भी तो परमिशन वगैरह लेना, उसको सब बताना, उससे लाइसेंस ट्रांसफर फीस उसको पे करना, ये भी तो सब जरूरी है ना। तो जो भी हमने फीस पे किया होगा रेगुलेटर को, लाइसेंस फीस ट्रांसफर करने की, वो रेगुलेटर को पे किया, मतलब ट्राई को पे किया, डिपार्टमेंट को पे किया, वो हमने आइडिया वोडाफोन को पे नहीं किया, तो वो भी आपका एक्विजिशन का पार्ट नहीं बनेगा, वो आपके कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेगा। विशाल सर मुझे कॉल कर रहे हैं एक्चुअली मेरे फोन पे, मैं बाद में उनका कॉल उठाऊंगा। I just want to tell you, ऐसे ही फोन आया अभी मुझे दिख रहा है, Vishal sir is calling me. Anyways आगे, ट्रांजैक्शन कॉस्ट, ट्रांजैक्शन कॉस्ट, अगर मुझे उनका तीसरी बार कॉल आया तो मुझे उठाना पड़ेगा बॉस, इसके बाद मैं उनको इतना ज्यादा वेट नहीं करवा पाऊंगा। ट्रांजैक्शन कॉस्ट, ट्रांजैक्शन कॉस्ट, ट्रांजैक्शन कॉस्ट मतलब कोई भी अदर कॉस्ट, आपने अगर कोई भी चार्जेस पे किया, प्रोसेसिंग फीस वगैरह पे किया, ये सब के सब आपके P&L में जाएंगे। All will be transfer to P&L। मेरे को यहां पर लिखना चाहिए था कायदे से, बट मैंने लिखा नहीं है, ये सारे के सारे P&L में जाएंगे। P&L in the books of acquirer, क्योंकि ये सारे खर्चे अगर अक्वायरर ने बियर किए हैं तो ये सब अक्वायरर के बुक्स में जाएंगे, परचेज कंसिडरेशन का पार्ट नहीं बनेगा। तो मुझे लगता है आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा, first point purchase consideration, right. Next is net assets. अच्छा, हम क्या पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं ये B portion, 4 elements as on date of acquisition. उसमें से पहला एलिमेंट हमने पढ़ा परचेज कंसिडरेशन, दूसरा नेट असेट्स जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेट असेट्स किसके net assets? Net assets of Acquiree company, acquiree company के identifiable assets and liabilities assumed. क्या करेंगे, आइए इसमें दो चीजें पढ़नी है, रिकग्निशन, मेजरमेंट। रिकग्निशन मतलब रिकॉर्ड करना, मेजरमेंट मतलब उसको कौन सी वैल्यू पे रिकॉर्ड करना है वो देखना है। रिकग्निशन मतलब रिकॉर्ड करना, आप उनके कौन कौन से असेट्स को रिकॉर्ड करोगे, आप उनके कौन कौन से असेट्स को रिकॉर्ड करोगे ये पढ़ना है। पहला, assets and liabilities shown in the acquiree's financial statement. Acquiree की बैलेंस शीट में जो भी असेट लायबिलिटी दिख रही है वो मुझे रिकॉर्ड करना है। यस, प्लस, प्लस है बीच में, ध्यान से देखेगा, ये प्लस है बीच में। Asset liability not shown in the acquiree's financial statement but recognition criteria satisfied. तुम्हारे बैलेंस शीट में एक असेट है या एक लायबिलिटी है, सॉरी तुम्हारी बैलेंस शीट में एक पर्टिकुलर असेट या लायबिलिटी नहीं दिख रही है, बट मैं उसको रिकॉर्ड कर रहा हूं क्योंकि वो मेरे लिए आइडेंटिफाइबल है। जैसे इनकम टैक्स लायबिलिटी तुमने अपनी बुक्स में अभी तक रिकॉग्नाइज ही नहीं की है, बट मुझे पता है कि वो मुझे पे करनी पड़ेगी, अदरवाइज मुझे डिपार्टमेंट से नो ड्यूज का क्लियरेंस नहीं मिलेगा बिजनेस कॉम्बिनेशन करने के लिए, तो वो मैं अपनी बुक्स में लायबिलिटी मान के चल रहा हूं। तुम्हारी बुक्स में एक रिसीवेबल करके असेट दिखना चाहिए पर नहीं दिख रहा है, वो मैं उसको दिखा रहा हूं क्योंकि मैं मानता हूं कि मैं उसको रिकवर कर लूंगा, मैं उसको रिकवर करने की क्षमता रखता हूं, तो मेरे लिए वो क्या हो गया, आइडेंटिफाइबल। कुछ बच्चे पूछ रहे थे सर आइडेंटिफाइबल मतलब क्या, तो बेसिकली तुम्हारी बुक्स में असेट रिकॉर्डेड है चाहे नहीं है, मुझे दोनों असेट्स को, दोनों लायबिलिटीज को बुक करना है अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से उसका सेटिस्फाई रिकॉग्निशन क्राइटेरिया सेटिस्फाई हो रहा है तो। तीसरा, कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी। अगर तुम्हारी कोई कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी है, if present obligation, present obligation के थ्रू, अगर इंड एएस 37 की बात करें तो इंड एएस 37 में दो ऑब्लिगेशन होती है, प्रेजेंट ऑब्लिगेशन, पॉसिबल ऑब्लिगेशन। दोनों ऑब्लिगेशन से आपकी कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी बनती है, बट हम पॉसिबल ऑब्लिगेशन की अभी बात नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ बात कर रहे हैं प्रेजेंट ऑब्लिगेशन। अगर प्रेजेंट ऑब्लिगेशन के चक्कर में तुम्हारी कोई कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी है, even though outflow is not probable, अगर पता है तुम जानते हो कि आउटफ्लो नहीं होगा, पर प्रेजेंट ऑब्लिगेशन के चक्कर में कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी है, तुम उसको भी अपनी बुक्स में रिकॉर्ड करोगे। रिकॉर्ड कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी को सामने वाले ने रिकॉर्ड नहीं किया होगा, डिस्क्लोज किया होगा, पर तुम उसको एज अ लायबिलिटी रिकॉर्ड करोगे। यस, तुम उसको एज अ लायबिलिटी रिकॉर्ड करोगे। चौथा, इंडेमनिफिकेशन असेट। ये सर क्या है? If indemnified by acquiree and related liability already recognised, related liability already recognised, मतलब मान लीजिए कि अक्वायरर और अक्वायरी के बीच में एक बात चल रही है। अक्वायरी ने बोला कि एक्चुअली ना अक्वायरी ने बोला कि हमने एक लोन के ऊपर गारंटी दी हुई है बैंक को, सिर्फ हमने एक गारंटी दी हुई है। तो अक्वायरर ने बोला अरे तुमने वो गारंटी दी हुई है तो क्या लगता है? तो अक्वायरी बोल रहा है कि आगे चल के हो सकता है हमें वो लोन पे ऑफ करना पड़े क्योंकि हम उसमें गारंटर हैं। तो अक्वायरर ने अक्वायरी को बोला कि ठीक है, अगर वो पे करने के चांसेस हैं तो वो मैं अपनी बुक्स में लायबिलिटी बता रहा हूं, बट क्योंकि गारंटी तुम्हारे टाइम की है तो तुम मुझे इंडेमनीफाई करो कि कल को अगर मान लो पे करना पड़ा तो मैं जब पे करूंगा, क्योंकि मैं तुम्हारे बिजनेस को टेक ओवर कर रहा हूं, जब मैं पे करूंगा तो उसका 50% तुम मुझे रीइंबर्स करोगे, तुम मुझे इंडेमनीफाई करोगे। बेसिकली अक्वायरी अक्वायरर को पैसे देगा आगे चल के अगर गारंटी के कारण उसके ऊपर लायबिलिटी आती है तो। अब देखो गारंटी किसने दी? अक्वायरी ने, पर टेक ओवर बिजनेस कौन कर रहा है? अक्वायरर। तो अल्टीमेटली आगे चल के किसको पे ऑफ करना पड़ सकता है? अक्वायरर को। तो अक्वायरर उसकी लायबिलिटी बुक कर रहा है। तो if the liability is already recognised और इंडेमनीफाई कर रहा है मुझे अक्वायरी, तो मैं वो भी असेट बुक करूंगा, इंडेमनिफिकेशन असेट की हां मुझे वो रिकवर होगा क्योंकि मैंने लायबिलिटी दिखाई है तो मुझे इंडेमनिफिकेशन असेट दिखाना पड़ेगा कि कल को अगर मुझे 1 लाख रुपए देने हुए तो 50,000 तो मुझे सामने वाले से मिल जाएंगे। तो I will show the indemnification asset also. Last but not the least, most important, Ind AS 12 लगेगा। DTA DTL newly recognized due to temporary differences between fair value and tax base of above assets and liabilities. इसको हम Ind AS 12 में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि जब भी बिजनेस कॉम्बिनेशन होता है तो हम असेट्स एंड लायबिलिटीज को फेयर वैल्यू पे बुक करते हैं, जबकि जो उसका टैक्स बेस होगा अक्वायरी के हिसाब से वो कुछ और हो सकता है। तो दोनों के कारण जो भी डिफरेंसेस होंगे उन डिफरेंसेस के ऊपर आप डीटीए डीटीएल भी रिकॉर्ड करोगे। तो अल्टीमेटली आपको ये 5 आइटम्स याद रखने हैं रिकॉग्निशन में, रिकॉग्निशन क्राइटेरिया में, नेट असेट्स में आपको ये 5 आइटम्स याद रखने हैं। आई मेरी बात समझ में? क्लियर बेटा? इतना क्लियर हुआ होगा आपको, ठीक है? प्लीज एक बार आप इसको देख लीजिए। I have to pick up the call of Vishal sir, तो मैं स्क्रीन को फ्लिप कर रहा हूं, 2 मिनट का मुझे टाइम दीजिए, मुझे विशाल सर से बात करनी पड़ेगी, उनका कॉल आ रहा है।
Okay, so net assets, net asset में रिकॉग्निशन हमें इन पांच चीजों को करना है। आगे चलते हैं मेजरमेंट। अभी तक हमने बस पढ़ा कि इनको रिकॉर्ड करो, कैसे रिकॉर्ड करना है यहां पर लिखा है। जनरल रूल, दो बातें पढ़नी है, general rule, exceptional rule. General rule, maximum assets and liabilities हमेशा फेयर वैल्यू पर रिकॉर्ड होंगी, ठीक है ना। Fair value of assets minus fair value of liabilities. Exceptional rule क्या है? एक्सेप्शनल रूल क्या है? कुछ असेट्स लायबिलिटीज ऐसी हो सकती हैं जिनके ऊपर आप उन्हीं के स्पेसिफिक इंड एएस अप्लाई करोगे, जैसे डीटीए डीटीएल, डीटीए डीटीएल के ऊपर जनरल रूल फेयर वैल्यू का नहीं लगेगा। उसको कैसे रिकॉर्ड करना है वो इंड एएस 12 के अकॉर्डिंग ही रिकॉर्ड होगा, टैक्स बेस निकालकर, टेम्पररी डिफरेंस निकालकर, उसका रेट लगाकर वगैरह वगैरह। अब वो फेयर वैल्यू थोड़ी होता है। Defined benefit obligation as per Ind AS 19, मैंने पढ़ा है defined benefit obligation. DBO obligation, Ind AS 19 के अकॉर्डिंग डीबीओ ऑब्लिगेशन को बुक किया जाएगा, वो current service cost, interest cost. Share based payment as per Ind AS 102 SBP, जो भी शेयर बेस्ड पेमेंट की जो आप लायबिलिटी बुक करोगे अपनी बुक्स में, वो इंड एएस 102 के अकॉर्डिंग करोगे, फेयर वैल्यू पे नहीं करोगे। Non current assets held for sale, अगर कोई non current assets held for sale आपको दिख रही है अक्वायरी की बुक्स में, वो आप टेक ओवर कर रहे हो, तो आप उसको फेयर वैल्यू ना करके आप इंड एएस 105 लगाओगे। इंड एएस 105 बोलता है fair value less cost to dispose. General rule क्या है? फेयर वैल्यू, जबकि इंड एएस 105 क्या बोलता है? Non current assets held for sale must be measured at fair value less cost to dispose. आई बात समझ में? ठीक है, तो ये आपका मेजरमेंट टेक्निक हो गया। तो ये हो गई आपकी नेट असेट्स। ठीक है बेटा, अब चलते हैं आगे। अभी हमारा कंटिन्यू चल रहा है, continued from the previous page. 4 elements as on date of acquisition, वो पॉइंट नंबर बी, हमारा मेजर हेडिंग बी नंबर चल रही है, उसका third element which is called non controlling interest. Third element non controlling interest. क्या नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट नेगेटिव हो सकता है? Yes, non controlling interest minus में भी हो सकता है। सर कैसे माइनस में हो सकता है? अगर देखो नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट बेसिकली होता क्या है, non controlling interest net asset का प्रोपोर्शन में निकाला जाता है कि सब्सिडरी कंपनी के टोटल असेट्स 10 करोड़ के हैं तो 10% उसका एनसीआई है तो 1 करोड़ रुपए हो गया NCI। अब नेट असेट्स कैसे होते हैं? नेट असेट्स का मतलब एक्चुअली होता क्या है? नेट असेट मतलब share capital plus reserves and surplus technically, या असेट माइनस लायबिलिटीज। तो अगर हम देखें तो नेट असेट्स में actually share capital plus reserves and surplus आता है, और अगर रिजर्व एंड सरप्लस अगर नेगेटिव हो जाएगा, अगर सब्सिडरी कंपनी लॉस मेकिंग है तो उसका नेट असेट भी तो नेगेटिव हो सकता है। अगर नेट असेट नेगेटिव हो गया तो कहीं ना कहीं एनसीआई भी नेगेटिव हो सकता है, इसीलिए एनसीआई can be negative. अच्छा, एनसीआई का मतलब क्या होता है? एनसीआई मतलब portion of acquiree's equity not directly or indirectly owned by parent. Portion of acquiree's equity, acquiree का इक्विटी कैपिटल का वो पोर्शन जो पेरेंट के पास डायरेक्टली या इनडायरेक्टली नहीं है। मतलब पेरेंट ने अक्वायरी का इक्विटी खरीदा या फिर अपनी किसी दूसरी सब्सिडरी से खरीदवाया, डायरेक्टली खरीदा या किसी इनडायरेक्टली किसी सब्सिडरी से टेक ओवर करवाया, तो अक्वायरी कंपनी का इक्विटी कैपिटल का वो हिस्सा जो पेरेंट ने नहीं खरीदा है इधर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, जो किसी थर्ड पार्टी के पास है, वो होगा एनसीआई। एनसीआई के पास कभी कंट्रोल नहीं होता है, डिसीजन मेकिंग नहीं होती, पर उनके पास शेयरिंग होती है। How to calculate NCI, कैसे कैलकुलेट किया जाता है, यह बहुत इंपॉर्टेंट है। एनसीआई कैलकुलेट करने के दो तरीके होते हैं। एनसीआई कैलकुलेट करने के दो तरीके होते हैं। एक होता है proportionate share of net assets और दूसरा होता है fair value. Proportionate share of net asset का मतलब, जैसे सब्सिडरी कंपनी के नेट असेट हैं 10 करोड़, 10 करोड़ के as on date of acquisition. अब 10 करोड़ के नेट असेट्स हैं, हमने 90% इन्वेस्टमेंट किया है, तो 10% किसका हुआ? एनसीआई का। तो उस 10 करोड़ का, अच्छा वो 10 करोड़ क्या होगा? फेयर वैल्यू। उस 10 करोड़ का 10% will be NCI. वो 10 करोड़ क्या होगा? फेयर वैल्यू जनरल रूल के अकॉर्डिंग। हाँ, यह भी हो सकता है कि 8 करोड़ को हमने फेयर वैल्यू किया जनरल रूल के अकॉर्डिंग, बाकी हमने 2 करोड़ रुपए निकाले इन इंड एएस के अकॉर्डिंग, तो कुल मिला के वो 10 करोड़ का नेट असेट बन गया। अब जैसे ही 10 करोड़ का नेट असेट बना, उस 10 करोड़ के नेट असेट का जो भी फेयर वैल्यू होगा डेट ऑफ एक्विजिशन पर, उसमें आपको एनसीआई का शेयर इनटू करना है, ये आपका आ जाएगा proportionate share of net assets. आई मेरी बात समझ में?
Clear हुआ बेटा? Simply proportionate share of net assets. अब एक दूसरा तरीका होता है which is called fair value. Fair value कहता है कि नेट असेट के प्रपोर्शन में मत निकालो। ये तो एक पहला तरीका हो गया कि अगर सब्सिडरी कंपनी के नेट असेट्स हैं 10 करोड़ के तो उसका 10%। दूसरा तरीका कि अगर मान लीजिए आपकी सब्सिडरी कंपनी एक लिस्टेड एंटिटी है, लिस्टेड कंपनी है, तो उसका शेयर प्राइस किसी न किसी स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड होगा। जनरली ये लिस्टेड कंपनी लगाती है। तो अगर उसका शेयर प्राइस किसी न किसी स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है तो वो जो लिस्टेड प्राइस है, वो जो कोटेड प्राइस है, वो जो मार्केट वैल्यू पर शेयर है उस सब्सिडरी कंपनी की, नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई कर लो। सर किसके नंबर ऑफ शेयर से? एनसीआई के नंबर ऑफ शेयर से। मान लीजिए टोटल शेयर इशूड है 2 करोड़, नंबर ऑफ शेयर्स 2 करोड़ में से 1 करोड़ 80 लाख शेयर्स हमने, out of 2 crore shares 1 crore 80 lakh shares are held by acquirer, remaining 20 lakh shares are held by NCI. तो 20 lakhs into market price per share as on date of acquisition, that will become the fair value of NCI as on date of acquisition. This is the method. Market price per share on date of acquisition into number of shares of NCI या held by NCI. This is the one way to calculate NCI at fair value. Even the fair value can be calculated by different ways. The first one is this and the second one is indirect way. What is this indirect way? Basically, whatever PC you have paid, you have discharged. PC मतलब मैंने उस कंपनी को टेक ओवर करने के लिए कितना पे किया, what amount I have paid, PC purchase consideration, point number 1। मैंने पे किया उसको टेक ओवर करने के लिए, for example 12 crore to invest 90%. I have invested in the 90% shares of subsidiary company at rupees 12 lakh. That means my 90% investment is costing at 12 crore. If 90% value is 12 crore, what should be the 10% value? Interpolation. So PC divided by acquirer's share, that means PC is 12 crore, which is actually the 90%. What will be the 10%? PC you have paid 12 crore, आपने 12 करोड़ पे किया, which is the 90% share. What should be the 10%? So 12 crore divided by 90% into 10%. ये हो गया आपका fair value of NCI based on this technique. Sir अब ये दो अलग अलग तरीके क्यों हैं? बेटा this one is the best and this one will be given the first priority. कभी कभार क्वेश्चन में आपको मार्केट प्राइस पर शेयर नहीं देगा अक्वायरी एंटिटी की, और वो बोलेगा कि फेयर वैल्यू करो। आप क्या करोगे? प्रपोर्शन ऑफ नेट एसेट तो कर नहीं सकते, तो फेयर वैल्यू करने के लिए मार्केट प्राइस तो है नहीं, तो आप बोलोगे ठीक है, whatever PC I have paid it is also in fair value ना। Whatever PC I have paid, whatever PC I have discharged 12 crore, it is also fair value. See this, see this. Basically purchase consideration we calculate at fair value na. So whatever PC I have paid, it is also at fair value na. 90 crore is 90% I have acquired at 12 crore. So 12 crore is also a fair value na. So if the 12 crore is the fair value of 90%, what will be the fair value of 10%? Simply. So इस तरीके से आप NCI निकाल सकते हो। आपको क्वेश्चन बताएगा कि आपको NCI fair value से निकालना है कि प्रपोर्शन ऑफ नेट एसेट से निकालना है। फेयर वैल्यू फर्स्ट प्रायोरिटी देनी चाहिए, proportion of net asset second priority देनी चाहिए। ठीक है, एक और चीज, टाइप्स ऑफ एनसीआई। एनसीआई कितने टाइप के होते हैं? एनसीआई कितने टाइप के होते हैं? एनसीआई दो टाइप के होते हैं, एक होता है क्वालिफाइंग एनसीआई, एक होता है नॉन क्वालिफाइंग एनसीआई। जनरली हम जितना भी एनसीआई को इमेजिन कर रहे हैं वो सब क्वालिफाइंग एनसीआई इमेजिन कर रहे हैं। What is qualifying NCI? Like suppose acquiree company का शेयर कैपिटल है 1 lakh, number of share 1 lakh issued. Out of that 95,000 shares are acquired by me. I become the holding company. 5,000 shares are held by Mr. X, X, Y, Z combined. So X, Y, Z will become the NCI, qualifying NCI, because they are holding the actual equity shares, ordinary equity shares of the company. There can be non-qualifying NCI also. What is this non-qualifying NCI? Acquiree company का 1 lakh equity capital तो है ही है, but इसके अलावा 20,000 convertible debentures हैं, 20,000 convertible debentures हैं, and they will be converted into fixed number of equity shares. Fixed number of equity shares. They will be converted into fixed number of equity shares in the next year. तो वो जो convertible debentures है वो भी एक तरीके से equity हो गया, हमने financial instrument पढ़ा हुआ है। तो they will be converted into fixed number of equity shares. For example 1:1 के रेशियो में, मतलब 20,000 debentures will be converted into 20,000 equity shares.
वो जो 20,000 इक्विटी शेयर जब कन्वर्ट हो जाएंगे उन डिबेंचर होल्डर को मिलेगा, तो वो भी आगे चल के इक्विटी शेयर होल्डर बन जाएंगे। पर आज वो डिबेंचर होल्डर है, तो इसीलिए इनको हम क्या बोलेंगे, नॉन क्वालिफाइंग, मतलब वो आगे चल के वो एनसीआई बढ़ सकता है, that is called non qualifying. Other component of equity not ordinary, like ESOP. मान लीजिए मैंने अपने एम्प्लॉइज को ईसॉप का ऑप्शन देके रखा है, तो आगे चल के वो इक्विटी शेयर बन जाएंगे, अभी नहीं है। कन्वर्टेबल सिक्योरिटीज, शेयर वारंट्स, आगे चल के मैं शेयर इशू करूंगा, अभी मैंने सिर्फ पैसा लेके रखा है, तो इन सबको आगे चल के शेयर देने वाला हूं, तो होल्डिंग कंपनी का आगे चल के परसेंटेज कम हो जाएगा। तो these are called non qualifying NCI. Non qualifying NCI always apply fair value method for non qualifying. What is this fair value method? ये हमने अभी पढ़ा कि एनसीआई को मेजर करने के लिए फेयर वैल्यू लगाते हैं या फिर proportionate share of net asset लगाते हैं। क्वालिफाइंग एनसीआई के लिए आप दोनों में से कोई भी लगा लो, चाहे फेयर वैल्यू लगाओ, प्रपोर्शन ऑफ नेट असेट लगाओ, ये एंटिटी मैनेजमेंट का इंटेंशन डिपेंड करता है। पर नॉन क्वालिफाइंग के लिए आप हमेशा फेयर वैल्यू लगाओगे, क्योंकि आप प्रपोर्शनेट ऑफ नेट असेट लगा ही नहीं सकते। प्रपोर्शनेट ऑफ नेट असेट आप लगा ही नहीं सकते, क्योंकि बेसिकली वो नॉन क्वालिफाइंग मतलब वो कन्वर्टेबल डिबेंचर्स है, उनका नेट असेट में कोई हक है ही नहीं, ठीक है। तो always apply fair value method. समझ में आया? तो बेटा ये वाली पॉइंट आपको क्लियर हो गई होगी एनसीआई के बारे में। लास्ट बचा है goodwill gain from bargain purchase. उससे पहले वापस आते हैं, मैंने आपको बताया था कि goodwill gain from bargain purchase निकालने के लिए आपको एक चाहिए पीसी, हमने अभी देखा, इसको पेंडिंग छोड़ दो। दूसरा चाहिए नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट, और तीसरा चाहिए 100% नेट असेट्स। हमने 100% नेट असेट भी देख लिया, हमने एनसीआई भी देख लिया। अब जब इन सबको कंपेयर करोगे, फेयर वैल्यू थोड़ी देर के लिए छोड़ दो, तो आपको क्या मिलेगा, गुडविल। जैसे मैं आपको बोलूं for example PC is 12 crore, for example PC is 12 crore, net asset 100% fair value is say 14 crore and I have acquired 90%. So basically मेरे पास दो ऑल्टरनेटिव हैं। ऑल्टरनेटिव वन, मैंने पीसी कितना पे किया है, 12 crore. I should compare this 12 crore which is actually the 90% for the 90% interest, I should compare this with the 90% of the net assets. So 14 crores का 90% is 12.6 crores. So technically 6 is gain from bargain purchase, which will be transferred to capital reserve. I have another alternative.
जहां मैं बोलूंगा यार पीसी तो मेरा ठीक है 12 करोड़ है, it is for 90%, पर basically this is called control approach, this is called sharing approach. मैंने 90% शेयर को 90% नेट असेट से कंपेयर किया, but here I am following control based approach कि भले मेरा 90% शेयरिंग है but I have control over 100% net assets, that is 14 crores, but out of this 100% net assets 90% is with NCI. So technically मैं यहां पर NCI plus कर दूंगा 10%, तो 14 करोड़ का 10% 1.4 करोड़ प्लस कर दूंगा। अब करिए तो 12 प्लस 1.4 माइनस 14, तो भी कितना आएगा 0.6 गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज। अब आप बोलोगे सर ये कैसे हुआ, थोड़ा इसका लॉजिक समझाओ। आप जर्नल एंट्री से इसका लॉजिक समझो। जर्नल एंट्री फॉर कंसोलिडेशन, अगर एक अक्वायरर कंपनी कंसोलिडेशन की जर्नल एंट्री करेगी तो वो बोलेगी 100% net assets account debit, that is 14 crores. I have recognized 100% net asset because I have control over 100% assets. But yes, my sharing is 90%, so I have to book 10% liability for NCI also. कि कल को अगर मैंने 14 crores के net asset बेच दिए, जो कि मेरे पास हक है बेचने का, I have the decision making power, तो उसमें से 10% मुझे NCI को देना पड़ेगा। तो to NCI that is 1.4। मैंने फिलहाल 1.4 कैसे निकाला? प्रपोर्शन ऑफ नेट असेट से निकाला, फेयर वैल्यू से नहीं निकाला। And what I have discharge, I have paid the PC. तो मैंने पीसी पे किया होगा बैंक शेयर के फॉर्म में, that is called 12 crore which is PC. So basically जब आप इसका डिफरेंस निकालोगे तो क्या आया, आपने क्या किया, आपने इन दोनों को ऐड किया, तो मैंने भी वही किया, यहां ऐड किया, और आप इन दोनों को ऐड करके 14 से कंपेयर करोगे तो ये आपका आएगा to capital reserve 1.4। So basically this is the logic of this entry. Understood or not? This way we calculate goodwill or gain from bargain purchase. समझ आया? Please take the snapshot of this. मैं क्योंकि नोट करने का टाइम नहीं दे रहा हूं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Now and this is called, this is the last but not the least, Goodwill gain from bargain purchase. See now since NCI हमने दो तरीके से निकाला, fair value approach, proportion of net asset approach. इसका मतलब जो मेरा एनसीआई है अगर प्रपोर्शन ऑफ नेट असेट के हिसाब से 1.4 करोड़ आ रहा है तो जरूरी नहीं कि फेयर वैल्यू से 1.4 ही आए, हो सकता है फेयर वैल्यू से वो 1.5 करोड़ आ जाए। इसका मतलब फेयर वैल्यू से मेरा एनसीआई और प्रपोर्शन ऑफ नेट असेट से एनसीआई क्योंकि डिफरेंट है, तो जब मैं गुडविल निकालूंगा तो मेरी गुडविल भी दो अलग अलग तरीके से निकलेगी, क्योंकि गुडविल निकालने के लिए मुझे पीसी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं, नेट असेट चाहिए, कोई दिक्कत नहीं, एनसीआई चाहिए। अब एनसीआई के दो मेथड है, फेयर वैल्यू और प्रपोर्शन ऑफ नेट असेट। अब एनसीआई अगर फेयर वैल्यू बेसिस पे निकाला तो गुडविल कैपिटल रिजर्व कुछ और आएगी, और प्रपोर्शन ऑफ नेट असेट से निकाला तो गुडविल कैपिटल रिजर्व कुछ और आ सकती है। इसीलिए there are two methods to calculate goodwill और capital reserve also. The first is full goodwill method, the next is partial goodwill method. Full goodwill method मतलब where the NCI is taken at fair value. अगर आपने एनसीआई फेयर वैल्यू पे लिया है और उस बेसिस पर आप गुडविल निकाल रहे हो या गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज निकाल रहे हो, it is called full goodwill method. अगर आपने NCI proportion of net asset के हिसाब से लिया था तो उसको बोलेंगे अपन partial goodwill method. Sir why we are calling it full goodwill and partial goodwill? Basically यहां पर आपकी गुडविल ज्यादा आने के चांसेस होते हैं। Goodwill PC plus NCI is higher than net asset. Obviously PC में मैंने एनसीआई प्लस क्यों किया, वो जर्नल एंट्री का logic. Gain from bargain purchase, net asset is higher than PC plus NCI simply. Though OCI is to अच्छा नाउ जो गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज है वो कहां जाएगा? गुडविल तो आपका बैलेंस शीट में दिखेगा, ऑब्वियसली वो P&L में जाएगा नहीं, पर गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज कहां जाएगा? Gain from bargain purchase through OCI it is to be shifted to capital reserve under SOCI. मतलब जिस साल में आपने बिजनेस कॉम्बिनेशन का ट्रांजैक्शन किया है उस साल के P&L statement के ओसीआई वाले सेक्शन में आप दिखाओगे गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज और उसको सोकी में जाके आप कैपिटल रिजर्व की कैटेगरी में डाल दोगे। आई बात समझ में? तो through OCI in the current year it will be shifted to SOCI in the name of capital reserve. OCI in current year only. ठीक है, तो this is your goodwill और gain from bargain purchase. I hope आपको इतना पोर्शन समझ में आ गया होगा। सी नंबर पोर्शन हम अगली क्लास से चलना शुरू करेंगे। ये आपका बी ही था गाइस, ठीक है। So this was chart revision for today's session. आज के सेशन के लिए चार्ट रिवीजन इतना ही मैं करवा रहा हूं, इसके बाद का पोर्शन अगली क्लास में हम डिस्कस करेंगे, मतलब नेक्स्ट क्लास टुमारो, ठीक है। For this session I am enabling the chat. If you want you can ask me the doubt.
Sir non qualifying asset को DO, non qualifying NCI, हाँ नॉन क्वालिफाइंग एनसीआई को डीओए पे कैलकुलेट करेंगे। सर परचेज कंसिडरेशन में इंड एएस 102 वाला part and change in its fair value after acquisition बता दीजिए, उसमें डाउट आता है। परचेज कंसिडरेशन में इंड एएस 102 वाला पार्ट, बेटा वो आगे वाला पार्ट है एक्चुअली, वो जो एसबीपी वाला आप बोल रहे हो ना, वो आगे वाला पार्ट है, मैं आपको दिखा दूं, वो आगे वाला पार्ट है, वो कहीं ना कहीं वो आगे आएगा, ये वाला 13 नंबर पॉइंट, ठीक है। Sir, even if we give a variable number of securities equity as a part of convertible debenture, eventually the shares of holding company should reduce. How would this be dealt with in a business combination? See, as on date of acquisition, you are free to treat this not a part of NCI because it is in the variable form. So it is a part of financial liability, right? How many shares we will issue, it is not fixed. So basically how you will calculate the NCI, it might be different. So it is totally on the judgment of management of the acquirer कि हम उसको मेजर करें कि नहीं करें फेयर वैल्यू पे। हम अगर मेजर करवा सकते हैं फेयर वैल्यू तो हम ले सकते हैं, नहीं तो हम उसको आगे चल के मेजर करेंगे। सर फेयर वैल्यू में एनसीआई कैलकुलेट करने से वो तो नेगेटिव नहीं आएगा ना? Not necessary. हो सकता है फेयर वैल्यू मेथड पे भी वो नेगेटिव आ जाए, नेगेटिव फेयर वैल्यू आ सकती है, not necessary. Sir why GBP is transfer first to OCI, any reason? It is not the way guys, try to understand. हमें उसको सोकी पहुंचाना है तो उसको ओसीआई के रास्ते ले जा रहे हैं बस, और कुछ नहीं है। ओसीआई के रास्ते ले जा रहे हैं अपन, हम उसको ओसीआई के रास्ते ले जा रहे हैं। Sir if there is any condition to be fulfilled regarding shifting of GBP from OCI to CR under SOCI? See, there are some basic conditions, उसको हम अगले लेक्चर में मैं बता दूंगा क्या बेसिक कंडीशंस हैं उसकी।
Sir, if bank given loan at variable interest rate then it is classified under amortized. What the accounting of non qualifying share? Non qualifying share की ऐसे कोई सेपरेट अकाउंटिंग नहीं होगी, उसको क्वालिफाइंग शेयर के साथ ऐड किया जाएगा। सर डिस्ट्रेस सेल में ओसीआई के थ्रू, यस में यही जो शुभम ने पूछा था उसका यही पर आ रहा है पूर्णिमा। डिस्ट्रेस सेल में ओसीआई के थ्रू सोकी में सीआर में जाएंगे, otherwise directly in CR. Obviously मैं भी वही बात करना चाह रहा हूं कि बेसिकली इसके दो तरीके, एक ओसीआई के थ्रू जाता है और एक डायरेक्टली कैपिटल रिजर्व में जाता है। एक ओसीआई के थ्रू जाता है, एक डायरेक्टली कैपिटल रिजर्व में जाता है। उसमें बोला गया कि एक डिस्ट्रेस सेल है कि नॉन डिस्ट्रेस सेल है। अब आप बोलोगे डिस्ट्रेस सेल, डिस्ट्रेस सेल मतलब बेसिकली होता है ना जैसे हमने जल्दबाजी में अपनी कंपनी को बेच दिया, हमें पैसों की जरूरत थी, ठीक है ना, मार्केट वैल्यू पे नहीं बेचा, it is called distress sale. तो अगर ऐसे केस में हमने खरीदा है तो OCI will be there. सब कुछ ही कवर है सर चार्ट में, बता, बहुत अच्छा चार्ट है sir, thank you sir. If possible can you please repeat the indemnification asset point, didn't understood that point very clearly. तो आपने उस टाइम पे क्यों नहीं पूछा बेटा, उस टाइम पे पूछना चाहिए ना। इंडेमनिफिकेशन असेट, इंडेमनिफिकेशन असेट मतलब see I am the acquirer and the company whose business is being taken over by me is acquiree. Now acquiree ने किसी को गारंटी देके रखी है, किसी बैंक को। मैंने वो देखा टर्म्स एंड कंडीशन, मैंने यार ये तो गारंटी देके रखी है तुमने, क्या लगता है? हमें लगा यार वो गारंटी आगे चल के मेच्योर होगी, मतलब आगे चल के हमें कुछ पे करना पड़ेगा, वो थोड़ी पे करेगा, पे तो मुझे करना पड़ेगा क्योंकि मैंने कंट्रोल टेक ओवर कर लिया। तो I am recognising liability actually, but for that मैं अक्वायरी से एक इंडेमनिफिकेशन ले रहा हूं कि अगर कल को मुझे कुछ हुआ तो तू मुझे रीइंबर्स करेगा, या मैं किसी थर्ड पार्टी से रीइंबर्समेंट ले रहा हूं तो वो रीइंबर्समेंट का पैसा जो मुझे मिलेगा आगे चल के, क्योंकि मैं लायबिलिटी बुक कर रहा हूं, तो उसको मैं इंडेमनिफिकेशन असेट दिखा रहा हूं। Will you take one full question involving major concepts at last? No, not at all. This is the chart revision. As far as one question is concerned, I have taken business combination का separate revision in English format. वो देख लो, chart revision में कोई question नहीं होता है। Non current asset held for sale को acquisition date पे recalculate करेंगे, acquisition date पे उसको fair value less cost to dispose पे ले लेंगे। हीना बंसल, आपको लगता होगा कभी कभार यार जय सर कुछ ज्यादा ही गुस्सा कर रहे हैं वगैरह। It's very tough thing to handle this kind of things, it's very tough. Yes, I understand कि कभी कभार शायद मुझे भी लगता है बाद में कि यार मैं कुछ ज्यादा ही चिल्ला रहा हूं, बट कभी कभार लगता है कि हम कुछ बच्चे शायद इमेच्योरिटी खो चुके हैं। Okay, anyways, let's conclude this session. आज के सेशन में यही था। We will cover up further things in the next session, ठीक है। Thank you so much. आपको ये समझ में आया होगा अच्छे से, I hope आपको ये बिजनेस कॉम्बिनेशन का चार्ट रिवीजन अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you so much, bye bye, जय माता दी, अल्लाह हाफिज, टेक केयर।